कि बिस्मिल्ला रह्मान रहीम स्सलाम आलेकुम आज मैं बना रही हैं यह बेबी ब्यूटी बेबी मिटन इस रांग में सबसे पहले हम इसका बॉर्डर बनाएंगे फिर हम इसको इस तरह उपर बनाते जाएंगे यहां तक बनाएंगे तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले हम इसमें डालेंगे खाने हमने चाहिए तैंटी सखाने डालेंगे एक दो तिन करते हम शाएंगे रान थे शाब हाद, ना, तस, ग्यार, बार, तेर, जाद, उसका हम, दो सीधे, दो उल्टे, इसमें दो सीधे हैं, दो उल्टे, फिर दो सीधे, दो उल्टे, तो इसको बनाने के लिए इन चीजों की जुरुत पड़ेगी, यह मैंने इसमें निशानी लगाने के लिए बनाएं, यह किसी भी दूसरे रंग से ना, जो आप जिससे बना रहे हैं, उससे नहीं किसी दूसरे रंग के उन अप इस तरह के बना लेएं दो गाठ लगाने, लगा के, यह पिर मैं बताओं की कहा हैं इनकी जरूरत पड़ेगी, और ये सुई की जरूरत पड़ेगी सीने के लिए और प्रेंची और ये ख्रोशिया हैं इनकी जरूरत पड़ेगी पर हम ये दो सीधे दो उल्टे बनाते जाएंगे दो उल्टे दो सीधे तर दागा आगे करके दो उल्टे तर दागा पीछे करके दो सीधे फिर दागा आगे करके दो उल्टे तर दागा आगे करके दागा आगे करके फिर दो उल्टे इसी तरह हम बनाते जाएंगे दो सीधे दो उल्टे दो सीधे दो उल्टे इसी तरह भी पूरी सलाई आपने बनानी है दो सीधे दो उल्टे और दो सीधे दो उल्टे दागा पीछे करें दो सीधे तरह आगे करके दो उल्टे इसी तरह हमने दस सलाई है इसी तरह चड़ानी है इसी का कि दो बना के पाई में अगए दोस बनाते हैं यह से सुधे करें लेड़ानी है यह जहां तक हैं यहां तक बन गै अम यहां इसमें जाली बनाएंगे यह डोरी डालने के लिए एक सीधा बुन लेंगे ते धागा आगे करेंगे और दो इकठे बुनेंगे इस तरह तिर एक एक बुनेंगे फिर धागा आगे करके फिर दो इकठे बुनेंगे तिर एक बुनेंगे फिर धागा आगे करेंगे फिर दो इकठे बुनेंगे तिर एक बुनेंगे ये धागा आगे करके, दो एक अठे बनेंगे, फिर एक, एक बनके, फिर धागा आगे करके, फिर दो एक अठे, जी पूरी सलाई इसी तरह बनानी है, बीच में एक, और फिर दो एक अठे, फिर एक, फिर दो एक अठे, फिर एक, फिर धागा आगे करके, फिर दो एक अठे, ये धागा आगे करके बनाएंगे, वरना बगैर आगे की ये अगर बनाया तो वो आपके जो है ना कुंडे कम हो जाएंगे, तो इसलिए जब जाली बनानी होती है, उससे पहले धागा आगे करते हैं, फिर दो एक अठे बनाते हैं, फिर एक आगे दो एकठे, फिर आगे जो ये दो हैं, इनको इसी तरहीं गुल लें, अब अगली सिलाई जो है, वो सीथी सीथियों की सारी, सिरफ सीथी सिलाई है, ये देखें, आपे दर्जाली बनेंगे, इसको अमस्ती तरह बना लेंगे, आगे दो पेखें, आगे पेखेंगे, ये दोघए लेंगे, इसको अमस्ती। दिलाई है, रखेंगे दो हैं, आगे दो हैं अब इसी तरह बनाते जाएंगे इसके हमें 14 सलाइएं चड़ानी है तो अब भी मैंने एक ही चड़ाई है यह दूसरी सलाइए है यह बिल्कुल यह चोटे बच्चे का साइज है जो निव बॉन होता है बिल्कुल एक दिन का समझो बच्चा है तो यह उसका साइज है और इसको फिर तीन महीने तक बेहन सकता है यह तीसरी सलाई यह नए सीखने वालों के लिए यह आसान होता है कि आप एक ही साइट पर बनाते जाएं यह अच्छा भी लगता है डिजाइन और सीखने के लिए भी बहुत आसान है अब यह सिर्फ सीधी सीधी से लाई है यह बाटर पर मैंने दो सीधे दो उल्टे बनाएं यह सिर्फ सीधे सीधे हैं तर पर मैंने पर एक हैं यह सिर्फ सीधे बनाएं यह सीधे हैं इसी तरह सीदह सीदह बनाने से इसका जो डिजाइन है वह दोनों तरफ से एक जैसे ही आएगा दर से भी अरे दर से एक जैसे आएगा द 앞에 जाते से ररी न को कुझमेनी इदवाइन आएगा है आएगा मत रिजए झाते से आएगा र screenshotॉ कि झाताई से एतिएला या थे वित вас कही आएगा हैं झाल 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 पाल झाम ्नk कि घुण झाल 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 पांच में सलाई पूरी हो गए यह देखें एक दो तीन चार पांच में सलाई हो गए यह आब है च्छटी सलाई चीमी सलाई पांच में सलाई पांच में सलाई यह देखें यह जए नह है यह देखें पूरी अब है सब्सक्राइब कि अब है सब्सक्राइब कि अब है सब्सक्राइब साथ मिसलाई हो गई पूरी और अब है अठा मिसलाई साथ मिसलाई पूरी और अब है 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 ये और नविसलाई है कि यह लोगे नौ सिलाया ऐसे एक दो तीन चार पांच छेस्ट यह आठ सिलाइंगा हो गए अब मेल नौ सिलाई झाल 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 याल झाल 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 बहुत जल्दी बन जाने वाली है चीज है अब बैठे बैठे इसको बना लेंगे दस सलाईया बार्डर की चड़ा के तो उपर से ये इस शीथी सीथी सलाईया है ये दसी सलाईय में चड़ा रही है अब इस चार सलाईया और चड़ाओंगे ये हो गहीं दस सलाईया ये अगार। बहुत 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 है ये जगी तो है बहुत बहुत झाल झाल ग्यारा से लाएं हो गई यह बार्मी से लाए यह बहुत चोटे बच्चे का है अगर आपने बड़े उका बनाना है जैसे छे मीने के बच्चे का तो आपने जो है ना कुंडे इतने ही रखने हैं और उपर से पिर आप यह बार्डर भी इतने ही बनाना है अगर चाहें तो आप इससे लंबा बना सकते हैं और उपर से पिर आप इसके चौदा सलाईयों के बजाए आप उपर से बनाएं जितनी जरूरत तो वीस सलाईयां बना लें या बच्चे का हाथ लंबा तो हो जाता है लेकिन इसकी जुकलाई है ना वो इतनी ही रहती है यह हो गई ही बारा से लाएं आप यह तेर में से लाएं स्द्टनाव के लेशने का वार से लाएं कर देती है ऐसके लेकिन के लाएं स्वेग्टन स्वेऊच के लाएं पड़िंवग मारें एग ये टवी ज़िए दूरी अब यह आखरी जैन यह है चादमी सिलाई पर चादमी सिलाई पर चादमी सिलाई के बाद हम इसकी कटाई शुरू करेंगे उपर से शेप बनाएंगे हादे झाल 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 झा यह हो गई जादा से लाएं अब हम इसकी उपर से कटाई शुरू करेंगे पहले हम इसके इदर से कटाई शुरू करेंगे एक सीधा बून के पिर दो एकठे ऐसे पिर यह हो गया है चार जो एकटा भी लिया था चार यह पांच छे साथ आठ नौ दस ग्यारा बारा तेरा चौदा पंदरा सोला और सत्रा यह जो कुंडे है ना इनको हमें आधा आधा करने तो अब देखें इदर कितनी एक दो तीन चार पांचे साथ आठ नौ दस ग्यारा बारा तेरा चौदा पंदरा सोला और इदर हो गया सत्रा तो इसको हम इदर कर लेंगे जो यह वाला है इदर हमने सत्रा बनाए थे इस एक कुंडे का हम इदर कर लेंगे ऐसे इसमें हम रखेंगे निशानी यह निशानी इसमें रखेंगे यह और फिर हम इस एक को बनेंगे फिर हम निशानी रखेंगे एक के बाद यह इसलिए कि इसको ना हमने आद दूसरी सलाई पर कटाना है तो फिर जब हम यहां पर पहुंचेंगे तो यह हम जाद होगा कि हमने इदर भी कटाई करनी है तो अब इदर से तो इदर से भी काम करना था यह हो गए ना एक और चुकटा लिया है तीन चार पाँच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा चौदरा सुला इसको ना इदर से भी दो काम करने थे हैं पहरे में इनको अब इम उतार के रख लेते हैं जो यह है ना दो दो खाने यह वाले यह इनको भी कटाना है अब इस पर निशानी रखेंगे फिर यह एक बुनेंगे फिर निशानी रखेंगे फिर हमने दर से दो कटाने और इनको पीछे से ऐसे उठाएंगे ऐसे अब आगे जितने भी हैं भुन के तो आखरी तीन खाने बाच जाएंगे जब तो तब हम दो एकटे भुन लेंगे और एक आखरी वेला बुन लेंगे यह देखें तीन रह गए तीन को अब इनको भी हमने पीछे से उठा के ऐसे करना है बाद करना है ऐसे यह और इसको हम इसी तरह बुन लेंगे अब जो अगली सलाई है इसको हम सीधा सीधा बुन लेंगे आखर तक इस में इस सलाई में हमने कोई कटिंग नहीं करनी तो कटाई नहीं करनी है अब इसकी निशानी को हम इस सलाई पपर च्ड़ा देंगे और इसको हम सीधा बुन लेंगे फिर इसको भी इसी तरह इस सलाई पर ले और इसको भी सीधा बन लेंगे आखिर तक सीधा ही बनेंगे अब फिर हमारी कटाई करने वाली से लाई है इसको सीधा बनेंगे और यहां दो इकठे बन लेंगे यहां अब बीच में हमारे इतने भी हैं अब यह देखें एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ और यह नौ अब नौ के बाद पिर हम इंगे यह इस निशानी से पहले दो इकठे बनाएंगे और इस निशानी को भी हम इदर ले आएंगे अब यह जो है ना दो इनको इकठा बनने पीछे से इस तरह करके पिर आगे नौ खाने सीधे बनने यह एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ अब आखिर में तीन रह गें इनौ इन तीन को इस तरह पीछे से यह दो खाने पीछे से बनेंगे ऐसे और आखरी भी इस तरह बन लेंगे अब यह है चौथी सलाई कटिंग के बाद की चौथी सलाई यह इसी तरह सीधी सीधी बनाएंगे कि मैं लेडि़र व्हा रवेशने आखरी तरह मुझत परेशने अर कि बन Amazing दागा मेरा काम हो गया इसको दूसरा दागा साथ में लाएंगे इस तरह करके है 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 हमारी सीधी सीधी से लाई है इसके जो निशान है इसको इसी तरह तार लेंगे और इसको आगे अखित तक बुन लेंगे अब है अगली से लाई यानि के छटी से लाई है इसको इसी तरह बुनेंगे और इसके हम दो कठे करेंगे आगे बढ़ जाएंगे साथ खाने एक दो तीन चार पांक छे और यह साथ इन साथ को हम यह साथ हो गया और जो यह दो रह गया है न यहां पर इन दो को एक अठा बुनेंगे इस तरह और इस निशानी को हम इस लाई पर ले आएंगे और इसको सीधा बुन लेंगे और इस निशानी को बी हम इधर लेंगे ऐसे अब इसको दो को एकठा बोनना है इसे, यहाँ, ऐसे, और आगे से साथ खाने हम सीधे बोनेंगे, तो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, तीन रह गए हैं, तीन को हम बीछे से दो लेके, एकठे बोन लेंगे, ऐसे, और यह एक, इस तरह है, यह स्लाई सीधी सीधी जाएगी, इसमें कोई कर्टिंग नहीं करेंगे, यह निशानी अभी इसी तरह दूसरी स्लाई पर ले आएंगे, ऐसे, इस तरह हैं, इसको भी सारा सीधा सीधा बना लेंगे, अब है आठमी सलाई, तो आठमी सलाई को भी, यह कटिंग वाली सलाई है, हमारे, इस पर इकटा ही करेंगे, यह एक सीधा, दो इकठे, अब हो पांच बनने हैं, एक, दो, तीन, चार, पांच आप यह दो रह गहें, इन दो को हम इकठा बनेंगे, इस तरह, आइसे, निशानीगे को इदर ले ाइएंगे इसे, पिर इसको बुनेंगे तीर इस निशानी को इदर ले आइंगे और इन दो को पीछे से उठा氣 एसे इकठा बुन लेंगे इस थर पांच बुनेंगे एक, दो, टीन, चार, और पांच अब ये तीन रहा गए हैं इसको पीछे से उठाके इस तरह बंद कर देंगे और ये इस तरह बॉल लेंगे अब ये है सीधी सीधी सलाइब इस सलाइब कोई कटाई नहीं करेंगे निशानियों को भी इसी तरह दूसरी सलाइब चड़ा देंगे इस तरह और आगे हम सीधा बुनते जाएंगे अब इस सलाइब पर हम कटिंग करेंगे दो एकठे और आप हम बुनेंगे तीन इस तीन इन दो कटा निशानी इदर और ये एक बनेंगे फिर निशानी को इदर करेंगे तेरे इसको बनेंगे फिर इसको हम दो इकठे बनेंगे यहां पीछे से ऐसे अब तीन बनेंगे अब फिर दो इकठे बनेंगे पीछे से उठा के इस तरह इसे अब जिये वाली इसको सीधा सीधा बनेंगे इस पे कोई कटाई नहीं करनी अब एकठे कीष बने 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 हो एकठे की एकठे यह बने होगे याफ्ट इसक्नल اور बने इसकριीछ सीधा के मेंगे फिर रहा इसको साइल को झीजार बने होっぽा बने Sum मैं अब इस सलाइपे हम कटिंग करेंगे एक बुना फिर दो कठे बुनेंगे इस तरह एक अंदर बीच बुनेंगे इस तरह इन दो को पीर कठा बुनेंगे इस तरह ये निशानी इधर और इसको बुनेंगे और ये वाली निशानी इधर और इसको भी इधर बुनेंगे इसको लिए इसको हम दो एकठे बुनेंगे यहां से पीछे से उठा के ये वाली साइट जो है न हम इस तरह बुनते हैं ताकि इसका जो ये खाने है न इनका रुख इधर रहे इस तरफ और जो हम इस तरह बुनते हैं इस तरह तो इस का रुख जो है ना इदर हो जाता है इस तरफ इस तरफ हो जाता है इनका इदर हो गया ना इनका इदर हो गया ये देखें नज़र भी आ रहा है अब एक बुनेंगे और इसको भी कठा बुन लेंगे इस तरह अब जी सेलाई सीधी बुनेंगे सीधी सीधी होगी सारी कितने रह गए हैं एक, दो, तीन, चार अब जी निशानी निकाल लेंगे अंदर से और ये हो गए पाँच और ये ये वल निशानी भी निकाल लेंगे छे, साथ, आठ, नौ ये नौ इसमें रह गए हैं नौ कुंडे, इनको आम इदर बंद कार देंगे एक बनाया, दूसरा बनाया, फिर इसको उसके उपर गिरा दिया फिर इसी तरह आखिर तक बनते जाएं, एक एक साथ मिलाते जाएं और उपर गिराते जाएं ऐसे इस तरह ये देखें, आखरी काना आगया, ये हो गया बाद अब हम इसको निकाल लेंगे ऐसे और इसको जो है न, इसके अंदर से गुजार लेंगे इस तरह, अगर हमने इसको अंदर नहीं गुजारा न, तो ये फिर से सारा उध़ जाएगा तो इदर से हम ऐसे गुजार लेंगे, ताकि ये इदर पका हो जाएं, इस तरह ऐसे यह देखे चोटे से बेबी का ग्लास बन गया अब इसका धागा हम काट लेंगे जरा सा लंबा करके काटें क्योंकि इसको सीना होता है तो थोड़ा ज़्यादा जरूरत पड़ती है यह ले अगर काट लिया अब इसको सीने के हम यह देखे न इस तरह आए न यह तो इसका यहां से शीनेंगे यह देखे यह देखे यह इस तरह आएसे है पर हम इदर सीनेंगे उल्टी साइड से इसीन है, यह मेरी उल्टी साइड है, यह उल्टी साइड है, इधर से हम यह दो बल दे के ऐसे, तो फिर हम वापे सिदार आएंगे, ऐसे, इसी तर आगे हम सीते जाएंगे, इधर से गजारेंगे, ऐसे, फिर इधर से, फिर इधर से, फिर इधर से, ऐसे, जाँ सि पेवारेंगे, थिर हैंगे, झाललल्टी साइड को पैना है, एक जढ वापे से, खिर इधर से, शिर इधर से, लिवार से, ढगी है, यपिर से, खिर डा़phem消ोंडे है, ज दो जो से, वाने फिर्जेकिर्थम्गे, एकना है, इसे, अच्पारी से. हर एक उसमें से आपने गुजारना है ताकि इसका ना सही तरह से लजाए है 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 यह हो गया है आखित तक अब यह दागा जो पहले पड़ा था और यह कि इनकी आम लगाएंगे गांट इस तरह और इसको हमें तरी पका कर देंगे तक अंदर के इन चुपा देंगे ऐसे कार्षा यहां कि इसको भी चुपा देंगगे इसको भी सितर हिता ना चुपा देंगे ताकि यह अंदर ही कहीं टक जाए ना, ताके उदरने के चांसे जना रहे हैं यह देखें, इस तरह करके, एक एक चोड़ के अंदर से गजारते जाएं अंदर तक चले जाएं ऐसे, ऐसे, और इसको ऐसे खेंच ले, अगर तो बहुत लंबा है तो आप इसको काट लिए और जादा लंबा नहीं है तो इसको आप ऐसी तरह रहने दे, ऐसे यह देखें, कुल इस तरह का बना है, अब हम बनाएंगे यह वाली डोरी, एक रोशी से जो बनाते हैं इसके साथ चेन डालने हैं दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, तस, ग्यारा, बारा, तेरा, चादा, अबरा, सोला, स्तुरारा, ठारा, उन्नी, वी, एक्की बावी, त्रेवी, चर्वी, पंजी, चर्वी, चत्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्तत्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त् प्प्पपपपफपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपप इतर से गुजार के ऐसे, खेंच लेंगे, अगर इसको इस तरह ना किया तो ये सारा उदर जाएगा, इसको हम इतर से खेंच लेंगे, ऐसे, ये ले, अब इसको हम डालेंगे, सुई के अंदर, ऐसे, इसमें डालेंगे, यहां से हम डालना शुरू करेंगे, यह देखेंगे, यह जो हमने जाली बनाई की न, यह देखें, यहां से शुरू करेंगे, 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 अब यह साइज जो है यह चोटे बच्चे जो है मतलब एक दिन का भी है उसको भी पूरे आ जाएंगे तीन महीने तक आ जाएंगे यह अगर उससे बच्चा बड़ा है तो जैसे छे महीने का है तो आप ने यह जो चीज है ने यह इसी तरह रहने देनी है इसके मैंने 33 खाने रखे हैं तो इसके 33 ही रखने यह देखे नहीं कितना खुल जाता है यह 33 रखके तो यहां से आपने ना बड़ी ज्यादा यह मैंने इतर 14 सलाइयां चड़ाई हैं तो यह जो है ना लाइने यह साथ लाइने यह देखे ने एक दो तीन चार पांच छे साथ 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 सलाइयां कि अगर आपने इसे बढ़ा बनाना है तो आप चार इस तरह की लाईने और बना लें ताकर आठ से लाईने और इसके उपर बना लें this जीlys तरह मुझा हो जाएगा थिर उसके बाद आप इसकी कि gagnवी इसी तरह शुरू करते हमिए यो ने यह वाली कताई ही है किस्पी हम गां ते लगा लेंगे और ये धागे कफी लंबे लाग रहे हैं इनको थोड़ा थोड़ा काट लेंगे ऐसे ये मारे मिटन्स त्यार हो गए हैं दोनों उमीद है आपको मेरी ये वीडियो पसान्द आएगी तेरी वीडियो को लाइक करें शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन को दबाएं और दौाओं में याद रखें खुश रहें और सब को खुश रखें अल्ला हाफिज